फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube channel easy clear exam में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज है 20 फरवरी और इस वीडियो में हम 20 फरवरी के जितने भी Current affairs के क्वेश्चंस हैं उनको हल करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं और वीडियो में सबसे पहले इतिहास में 20 फरवरी के दिन की जितनी भी घटनाएं हैं उनको देखेंगे फ्रेंड्स। और पहली घटना है 20 फरवरी उन्नीस अठारह सौ पैंतीस की। दोस्तों, यह वह दिन था जब भारत में पहला मेडिकल कॉलेज खुला था। भारत में पहला मेडिकल कॉलेज 20 फरवरी 1835 को खोला गया था। दूसरी तारीख है 20 फरवरी 1846। इस दिन दोस्तों अंग्रेजों ने लाहौर पर कब्जा किया था। इस दिन अंग्रेजों ने लाहौर पर कब्जा कर लिया था दोस्तों। दूसरा है 20 फरवरी 1868 का दिन। दोस्तों, इस दिन क्या हुआ था, अमृत बाजार पत्रिका का बांग्ला में साप्ताहिक रूप में प्रकाशन शुरू हुआ था। अमृत बाजार पत्रिका का साप्ताहिक रूप प्रकाशित हुआ था। दूसरा है, अगला है 1935 में। दोस्तों 1935 में कैरोलाइन मिकेलसन अंटार्कटिका पहुंचने वाली पहली महिला थी। दोस्तों 20 फरवरी 1935 को वह अंटार्कटिका पहुंचने वाली पहली महिला थी। उन्नीस सौ बासठ है दोस्तों, उन्नीस सौ बासठ में जॉन एच ग्लेन अमेरिका के पहले अंतरिक्ष यात्री बने थे। दोस्तों अमेरिका के पहले अंतरिक्ष यात्री बने थे। 20 फरवरी 1999, 20 फरवरी 1999 को प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने पाकिस्तान की ऐतिहासिक बस यात्रा किया था। दोस्तों 20 फरवरी 1947 को क्या हुआ था, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने भारत को स्वतंत्र करने के बारे में 20 फरवरी को घोषणा किया था दोस्तों। और 20 फरवरी 1999 का दिन था जब दूरदर्शन पर खेल चैनल का शुरुआत हुआ था। दूरदर्शन पर खेल चैनल की शुरुआत हुई थी। तो दोस्तों यह इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाएं थी जो कि 20 फरवरी को घटित हुई और यह महत्वपूर्ण है आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिहाज से। अगला दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, भारत का किस वर्ग वर्ष तक 35 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था बनने का लक्ष्य है दोस्तों? भारत, भारत दोस्तों दो हज़ार सैंतालीस तक, 2047 तक 35 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था बन जाएगी, यह भारत का लक्ष्य है दोस्तों। दो हज़ार सैंतालीस, दो हज़ार सैंतालीस को क्या होगा दोस्तों, हम आज़ादी का सौवां वर्ष मना रहे होंगे, क्योंकि 15 अगस्त 1947 को, 15 अगस्त 1947 को भारत, हमारा प्यारा भारत देश अंग्रेजों की गुलामी से मुक्त हुआ था। तो दो हज़ार सैंतालीस को हम सौवां स्वतंत्रता दिवस मना रहे होंगे। दोस्तों अगला प्रश्न है, विश्व सामाजिक न्याय दिवस, विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए 20 फरवरी। आज ही के दिन विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है। दोस्तों भारत के संविधान में समानता से संबंधित बहुत सारे अधिकारों को सूचित किया गया है। जैसे संविधान का जो अनुच्छेद 14 है वह विधि के समक्ष लोगों को समानता का अधिकार देता है। तो ऐसे ही इस भारत के संविधान में सामाजिक न्याय से संबंधित बहुत ही ज़्यादा प्रावधान है। दोस्तों अगला प्रश्न है, जीवन रक्षा पदक किसके द्वारा दिया जाता है? दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति के द्वारा जीवन रक्षा पदक दिया जाता है। दोस्तों अगला प्रश्न है, किस देश ने अगली पीढ़ी के एच थ्री रॉकेट का परीक्षण किया है? दोस्तों तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी जापान। जापान ने ही हाल ही में घोषणा किया है कि वह अंतरिक्ष में लकड़ी का उपग्रह भेजेगा, लकड़ी का बना हुआ उपग्रह भेजेगा। दोस्तों जापान के बारे में, जापान की अंतरिक्ष एजेंसी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं। जैसे कि जापान दोस्तों एशिया महाद्वीप में स्थित एक द्वीपीय समूह वाला देश है, यानी कि यह एक आइलैंड देश है। दोस्तों अगला, जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। जापान की राजधानी है टोक्यो। दोस्तों जापान की राजधानी है टोक्यो। एग्जाम्स में हाल ही में पुलिस के एग्जाम, जो यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम हुआ है, उसमें जापान की राजधानी पूछी गई। दोस्तों Current affairs में इसीलिए हम कुछ स्टैटिक्स के क्वेश्चंस भी हल करेंगे जो कि आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में आ सकते हैं। जैसे कि जापान की राजधानी के बारे में यूपी पुलिस कांस्टेबल में पूछा गया है। दोस्तों जापान की जो अंतरिक्ष एजेंसी है उसका नाम है जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी, जिसको जाक्सा कहा जाता है। और दोस्तों अमेरिका की जो अंतरिक्ष एजेंसी है वह है नासा। और अपने प्यारे भारत की जो अंतरिक्ष एजेंसी है वह इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसको इसरो कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में भारत की महिला टीम ने एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप के फाइनल में किस देश को हराया है दोस्तों? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी थाईलैंड को। थाईलैंड को हराकर भारतीय महिला टीम ने, बैडमिंटन महिला टीम ने एशिया की चैंपियनशिप जीती है। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री लोकप्रियता की सूची में पहला स्थान दोस्तों किसका है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी नवीन पटनायक। भारत के सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्रियों में इनका पहला रैंक है। और जो नवीन पटनायक हैं वह उड़ीसा, उड़ीसा जो कि भारत के पूर्व कोस्ट में स्थित देश राज्य है, उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर और उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। भारत के सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्रियों में से पहला स्थान इनको मिला है। अगला प्रश्न है, जातिगत जनगणना कराने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है दोस्तों? तो जातिगत जनगणना कराने वाला भारत का पहला राज्य है दोस्तों बिहार। हाल ही में यह चर्चा का विषय इसलिए रहा है कि भारत में अब तक दो राज्यों ने जातिगत जनगणना कराई है, पहला बिहार, दूसरा आंध्र प्रदेश और तीसरा तेलंगाना। तेलंगाना में ने हाल ही ने हाल ही में विधानसभा में यह घोषणा किया है कि वह जातिगत जनगणना तेलंगाना में कराएगा दोस्तों। तो तेलंगाना इस तरह से तीसरा राज्य हो जाएगा जातिगत जनगणना कराने वाला दोस्तों। अगला प्रश्न है अट्ठानवे फिफ्टी एट्थ जो ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है दोस्तों? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी सही उत्तर है गुलजार, जो कि उर्दू भाषा के साहित्यकार हैं, और राम भद्राचार्य, इन दोनों लोगों को 2023 में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है दोस्तों। इस पुरस्कार से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे दोस्तों, जैसे कि साहित्य के क्षेत्र में यह भारत का सर्वोच्च सम्मान पुरस्कार है जो सिर्फ भारतीय नागरिकों को मिलता है, यानी कि यह विदेशियों को नहीं दिया जाता है। और इसकी जो मुख्य प्रावधान है वह यह है कि जो भी साहित्य है वह भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं हैं उनमें से यह साहित्य लिखा होना चाहिए दोस्तों। पहली बार पहली बार यह कब दिया गया था? 1965 में। किसको? जी शंकर कुरूप को सबसे पहले इनको पुरस्कार यह दिया गया था दोस्तों। अगला 2022 का जो कोंकणी साहित्यकार थे दामोदर मौजो, उनको इस पुरस्कार से, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था दोस्तों। जो 2023 में गुलजार, जिनको हिंदी सिनेमा के वह एक उर्दू कवि हैं और जगत गुरु राम भद्राचार्य तुलसी पीठ के संस्थापक हैं और हिंदू आध्यात्मिक नेता हैं। तो दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार इस बार दो लोगों को दिया गया है दोस्तों। अगला प्रश्न है जैन धार्मिक प्रथा जिसमें उपवास द्वारा शरीर त्याग किया जाता है दोस्तों, तो वह कौन सी प्रथा है दोस्तों? तो वह है संलेखना विधि। संलेखना विधि जिसको जिसके द्वारा भारत के महान सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य ने भी अपना शरीर त्याग किया था, उन्होंने जैन धर्म स्वीकार किया था। तो यह दोस्तों विधि है संलेखना विधि, जिसमें उपवास, स्वैच्छिक उपवास धारण किया जाता है, उसके बाद शरीर त्याग दिया जाता है दोस्तों। जैन धर्म से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे। जैन धर्म के संस्थापक महावीर स्वामी हैं दोस्तों। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे दोस्तों। जैन धर्म के जो पहले तीर्थंकर थे वह थे ऋषभदेव दोस्तों। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म को अपनाया था दोस्तों। महत्वपूर्ण तथ्य हैं जैन धर्म से संबंधित, इनको आप नोट कर लीजिए दोस्तों। अगला प्रश्न है मराठा साम्राज्य की स्थापना किसने किया था दोस्तों? तो यह भी करंट अफेयर से ही संबंधित है दोस्तों, क्योंकि हाल ही में 19 फरवरी को 19 फरवरी को बीते कल को शिवाजी महाराज की जयंती थी दोस्तों। इस वजह से यह Current affairs का क्वेश्चन है और एग्जाम्स में आने की संभावना है। और शिवाजी महाराज शिवाजी महाराज ने मराठा साम्राज्य की स्थापना किया था दोस्तों, और उन्होंने अपनी राजधानी रायगढ़ को बनाया था। इनकी माता का नाम था जीजाबाई और इनके पिता का नाम था शाहजी भोसले। भारत में दोस्तों इंडियन नेवी, भारतीय नौसेना का इनको जनक कहा जाता।